याद रखना, जिस भी लक्ष्य को आप लगातार अपने दिमाग में रखते हैं, आप उसे ज़रूर पा सकते हैं, क्योंकि प्रतिदिन का किया हुआ संघर्ष एक दिन सफल बना देता है। तो स्वागत है दोस्तों हमारे इस YouTube channel Satish Chauhan study point में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हिंदी कक्षा नौ पद्य पाठ पाँच मैथिली शरण गुप्त की रचना पंचवटी के भाग तीन के बारे में अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। क्या ही स्वच्छ चांदनी है यह, है क्या ही निस्तब्ध निशा, है स्वच्छंद सुमंद गंधव निरानंद है कौन दिशा। बंद नहीं है अभी भी चलते हैं नियति नटी के कार्यकलाप, पर कितने एकांत भाव से, पर कितने एकांत भाव से, कितने शांत और चुपचाप, कितने शांत और चुपचाप। क्या ही स्वच्छ चांदनी है यह, है क्या ही निस्तब्ध निशा, कितने शांत और चुपचाप। तो इस पद्यांश में कवि ने बताया है कि पंचवटी के चारों तरफ स्वच्छ चांदनी फैली हुई है। कैसी चांदनी फैली है देखिए, क्या ही स्वच्छ चांदनी है। मतलब आगे कवि बता रहे हैं कि जब लक्ष्मण अपने बड़े भाई श्री राम और उनकी पत्नी सीता जी की रक्षा करते हुए पहरा दे रहे हैं, तो उस समय का वातावरण बताया गया है कि चारों तरफ स्वच्छ चांदनी फैले हुए है। क्या ही निस्तब्ध दिशा, निस्तब्ध माने बिना शब्द के, दिशा माने निशा माने रात्रि। यानी बता रहे हैं कि पंचवटी में दूर दूर तक चांदनी फैली हुई है, वह बहुत ही साफ दिखाई दे रही है और रात सन्नाटे से भरी है, अर्थात कोई शब्द नहीं हो रहा है, चारों तरफ स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है। कैसी चांदनी है? है स्वच्छंद सुमंद गंधव नीरानंद है कौन दिशा। स्वच्छंद माने एकदम साफ सुथरी, सुमंद माने अच्छी, मंद माने धीरे धीरे, गंध माने महक, वह मिसव, निर आनंद मिस चारों तरफ आनंद है, कौन दिशा माने कौन दिशा, अर्थात चारों दिशा। यानी बता रहे हैं कि वायु स्वच्छ गति से अपनी स्वतंत्र चाल से मंद मंद बह रही है।
इस समय उत्तर, पूरब, पश्चिम, दक्षिण अर्थात सभी दिशाओं में आनंद ही आनंद फैला हुआ है। कोई भी दिशा आनंद से शून्य नहीं है, अर्थात चारों दिशा आनंद से परिपूर्ण हो गई है। ऐसा लग रहा है कि चारों ओर मनोहर गुण फैल गए हैं। कैसे फैल गए हैं? बंद नहीं अब भी चलते हैं नियति नटी के कार्यकलाप। कि बंद नहीं है, मिस रुके नहीं है, अब भी चलते हैं, नहीं अब भी चल रहा है। क्या चल रहा है? नियति माने संसार का जो नियम है, जैसे सूर्य का उदय और अस्त होना, ये क्रियाकलाप ये चल रहे हैं। कैसे चल रहे हैं कि इस समय में भी नियति नामक विशेष शक्ति के सभी कार्य संपन्न हो रही हैं और कहीं कोई रुकावट नहीं है। अर्थात जो क्रियाकलाप है, जैसे दिन होना, रात होना, ये सभी क्रियाकलाप चल रहे हैं, उसमें किसी प्रकार की कोई रुकावट नहीं है। क्यों नहीं है कि पर कितने एकांत भाव से कितने शांत और चुपचाप। एकांत मतलब स्थिर, भाव माने विचार से, शांत माने शून्य, चुपचाप मीन्स शांत या शून्य, जहां कोई भी शब्द की ध्वनि न हो। यानी बता रहे हैं कि नियति अपने क्रियाकलापों को बहुत ही शांति से संपन्न कर रही है। वह एकांत भाव से अर्थात अकेले चुपचाप अपने कर्तव्यों का निर्वाह किए जा रही है। इस तरफ चारों तरफ स्वच्छ चांदनी फैली हुई। तो काव्यगत सौंदर्य के अंतर्गत इस पद्यांश में अलंकार में अनुप्रास अलंकार और रूपक अलंकार प्रयोग किया गया है और रस के अंतर्गत इसमें शांत रस प्रयोग किया गया है। तो आगे बढ़ते हैं। है बिखेर देती वसुंधरा मोती सबके सोने पर, रवि बटोर लेता है उनको सदा सवेरा होने पर, और विराम दायिनी अपनी संध्या को दे जाता है। शून्य श्याम तनु जिससे उसका नया रूप झलकाता है, उसका नया रूप झलकाता है। इस पद्यांश में कवि मैथिली शरण गुप्त जी बता रहे हैं कि वनवास के समय पंचवटी में निवास करते हुए लक्ष्मण एक पत्तों की कुटी में सीता जी की रक्षा कर रहे हैं और रात की प्राकृतिक सुंदरता बड़ा ही मनोहारी है। किस प्रकार उन्हें वर्णन किया है देखिए। है बिखेर देती वसुंधरा मोती सबके सोने पर। बिखेर देना मतलब फैला देना, वसुंधरा माने पृथ्वी, मोती माने मोती के समान स्वच्छ ओस की बूंदी, सबके सोने पर माने सभी लोगों के सो जाने पर। ने बता रहे हैं कि यह पृथ्वी सभी लोगों के सो जाने पर नित्य प्रतिदिन आकाश में नक्षत्र रूपी मोतियों को फैला देती है। किस प्रकार? आगे क्या होता है? रवि बटोर लेता है उनको सदा सवेरा होने पर। यानी कि बता रहे हैं कि जब सुबह होती है तो चारों तरफ आकाश में मोती के तरह ओस के कण दिखाई देते हैं और जब सुबह हो जाती है तो रवि बटोर लेता है। रवि माने सूर्य, बटोर मान लेता है माने एकत्रित कर लेता है। सदा मिस हमेशा सवेरा होने पर माने सूर्योदय होने पर, यानी सूर्योदय होने पर यानी प्रातः काल के समय ही सूर्य इन मोतियों को बटोर लेता है, एकत्रित कर लेता है और विरामदायिनी अपनी संध्या को दे जाता है। विरामदायिनी का मतलब आराम करने वाली, संध्या माने शाम को। कि बता रहे हैं कि यह सूर्य भी नक्षत्र रूपी मोतियों को संध्या सुंदरी को देकर अपने लोक चला जाता है। अर्थात यह जिस स्थान से आता है इस मोतियों को संध्या को, संध्या सुंदरी को देकर वापस अपने लोक चला जाता है। शून्य श्याम तनु जिससे उसका नया रूप झलकाता है। शून्य माने स्थिर, श्याम माने काला, तनु माने पतला, जिससे उनका नया रूप झलकाता है। नया माने एकदम परिवर्तित रूप। कि अब जब शाम हो जाती है तो अतः नक्षत्र रूपी मोतियों को धारण करके वह संध्या सुंदरी का शून्य श्यामल रूप झिलमिलाता हुआ बहुत ही कोमल दिखाई देता है, बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। तो काव्यगत सौंदर्य के अंतर्गत इसमें अलंकार अतिशयोक्ति अलंकार है। अतिशयोक्ति अलंकार का मतलब होता है जहाँ बात को बहुत बढ़ा चढ़ा दिया गया हो, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा पार्ट तीन। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करिए। यदि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। दोस्तों हमारे इस YouTube channel Satish Chauhan study पर जल्द ही नए साल का एक बेस्ट ऑफर आने वाला है, जिसमें आपको कक्षा 10 और 12 जो कि बोर्ड में मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न होते हैं उसकी नई-नई इंस्ट्रक्शन अर्थात सूचनाएँ आपको मिलेंगी और नई-नई वीडियो आपको प्राप्त होगी। तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए ताकि यह बच्चों तक पहुंच जाए और वो अपने परीक्षा में अच्छे स्कोर कर सकें। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।